क्या मामला है? किस तरह की इन लोगों ने घटना को अंजाम दिया था? कितने लोग थे? किस तरह से गिरफ्तारी हुई?
थाना करेली में एक हत्या की घटना हुई, जो आरंभिक स्तर पर ऑलमोस्ट ब्लाइंड जैसी थी। इसमें अभियुक्तों ने एक व्यक्ति की, जो उनका रिश्ते में लगता तो था ममेरा भाई, उसकी हत्या करके और गाड़ी में ले करके उससे गांव में ये कहीं आसपास डंप करने या उसे डिस्पोज ऑफ करने के इरादे से लेके पहुंच गए थे वहाँ घूरपुर थाना क्षेत्र में, जहां लोगों को शंका हुई और उन्होंने 112 को कॉल किया, जहां पुलिस पहुंच करके इनको कब्जे मिली और फिर परिजनों से जब जानकारी मिली तो उन्होंने पूरे मामले की जानकारी करके एक तहरीर दिया थाना करेली में, जिसमें अभियोग पंजीकृत करके थाना प्रभारी करेली और सीओ फर्स्ट की टीम लगी उसमें और बड़ी तत्परतापूर्वक कार्रवाई करते हुए 24 घंटे में इस घटना से संलिप्त सभी तीनों व्यक्तियों को गिरफ्तार करके तीनों अभियुक्तों को आज जेल भेजा जा रहा है। और जो घटना में प्रयुक्त लाठी थी, जिस लाठी से इन्होंने उसको कई बार वार किया, जिसमें उसके वाइटल पार्ट पे भी चोटें लगी और 22 वर्ष का एक लड़का जिसकी मृत्यु हो गई थी, वो लाठी भी बरामद कर ली गई है और इनके विरुद्ध वैधानिक कार्रवाई की जा रही है। अभी हम लगातार उसे विवेचना कर रहे हैं, कोई और भी इसमें घटनाक्रम या कोई संलिप्तता होगी तो उसको भी देखा जाएगा।
क्या वजह थी जिस वजह से ये घटना को इन लोगों ने अंजाम दिया है?
बॉडी लेके ये लोग कहाँ घूमने कहाँ घूम रहे थे क्यों?
बॉडी लेकर के घूरपुर, बताया ना, सैदपुर जो करेली का रहने वाला था, ये जो अभियुक्त पक्ष है, और वो मृतक रहने वाला घूरपुर थाना क्षेत्र के सिंधुवार गांव का था। ये डेड बॉडी को लेकर अपनी कार से, जो कार इनकी अपनी एक किराए पे चलाते थे, उसी से लेकर पहुंच गए थे सिंधुवार में। और वहाँ पे वो, क्योंकि घटना तो दोपहर करके शाम को फेंकने के इरादे में कहीं रहे होंगे, वहाँ पे लोगों को डाउट हुआ इनकी बातचीत में, तो पुलिस को सूचना दी, जिससे पुलिस वहाँ पे पहुँच करके उनको कब्जे में ली, गाड़ी को भी, और पुलिस पहुँचने के बाद फिर सारी बातें जानकारी में आई, वो करेली इंस्पेक्टर भी पहुँचे, फिर वहाँ पे अभियोग पंजीकृत करके गिरफ्तारी की गई।
क्या कारण था सर घटना का मतलब ये अंजाम देने?
इनके बारे में जो डिटेल जानकारी अभी तक हुई है उसमें ये था कि क्योंकि ये अतिशय विश्वास के रिश्ते थे, वो मृतक भी इनके घर पे ही रहता था और दोनों आपस में ममेरे फुफेरे भाई थे, तो कुछ पैसा था घर पे जिसको मृतक बिना इनके बताए हुए लेके चला गया था और इस आशय की जानकारी उनके घर वालों को भी हो गई थी। उन्होंने भी एफ आई आर में इसी बात का उल्लेख किया है कुछ पैसा इनके बिना जानकारी के लेके चला गया था, जिससे ये लोग इतने कुपित हुए कि उसको मारे और इतना मारे कि वो मर गया।